ब्रह्मास्त्र टू की एक अपडेट यहाँ पे कंफर्म आई है। इसमें यह बोला गया है कि Ranveer Singh as Dev, Ranveer Singh has been confirm play Dev in Ayan Mukerji Brahmastra two. देखो, इसमें कोई शक ही नहीं है कि जब मैं पहले से ही बार बार बोलते आया था कि मुझे हमेशा से जब वो रणवीर सिंह का ही आ, लगता था लुक के मतलब उसका जो फेस नहीं दिखाया गया है, जो विलन का कैरेक्टर दिखाया गया है वो वो रणवीर सिंह ही होगा, ऐसा मैं पहले से ही बोलते आया हूँ। अब उन्होंने फिल्म का नाम ही रखा है ब्रह्मास्त्र पार्ट टू, देव, देव नाम रखा है I think या तो वो रणवीर सिंह की फिल्म है, इसका मतलब there is Ranbir Kapoor है, उसका कितना बड़ा रोल है उसका कोई आता पता नहीं है। मे बी ऐसा भी हो सकता है कि रणबीर कपूर पहले प्ले करने वाले थे, बट uh, अब एनिमल पार्ट पार्क आने वाली, एनिमल का पार्ट टू और इवन रामायण में वो बिज़ी होने वाले हैं, तो हो सकता है कि उन्होंने भी नकार दिया हो, क्योंकि इनका प्लान तो ये था कि आ, इनको ट्रस्ट था उस कैरेक्टर पे, मतलब रणबीर कपूर पे ऑब्वियसली, उसके स्टारडम पे नो डाउट, वो तो आपने देख लिया कि मे बी हाँ जैसे बाप बेटा सेम दिखने वाले दिखाए होंगे उन्होंने, ऐसा उनका प्लान था कि आगे चलकर रणबीर को ही रखे सक्सेस के बाद, पर पर बाद में समहाउ में भी मुझे तो लगता है भाई रणबीर कपूर ने ना बोला होगा, क्योंकि हाँ भी बोला होगा तो छोटा सा रोल होगा यार, क्योंकि अभी तो ये बोला जा रहा है कि रणवीर सिंह ही वो देव का कैरेक्टर है, मतलब वो रणवीर सिंह की फिल्म है, फ़र्क भी नहीं पड़ता यार मुझे तो। मैं तो खुश हूँ कि एनिमल पार्क आ रही है, और क्योंकि भाई ब्लॉकबस्टर पे ब्लॉकबस्टर, रामायण भी है, तो ऐसा नहीं है ना कि सब मूवीज़ को वो टाइम दे पाएंगे, तो ये I think अच्छा डिसीजन है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि ब्रह्मास्त्र का तो भाई वैसे भी मैं इतना कोई फ़ैन हूँ नहीं, उल्टा अच्छा है, रणबीर का पीछा छूट गया उस चीज़ से। नहीं ऑनेस्टली स्पीकिंग उसमें क्या था, वो एक फैंटेसी फिल्म थी ब्रह्मास्त्र भाई रियल लाइफ की अगर मैं बात करूँ भी तो इन लोगों ने कौन से अस्त्र वस्त्र की बात करी थी उसमें, ऐसा कोई रियल में एग्जिस्ट ही नहीं करता है। बहुत सी चीज़ें थी जब मैं उस रिव्यूज़ में मैंने बात करी है, उस बारे में वापस नहीं करनी है बात, इन्होंने क्या बनाया था इनको ही पता है। खैर छोड़ो, I am happy with Animal and Animal Park, Ramayan and Ranbir Kapoor के पास बहुत सी फिल्में हैं। सो रणवीर सिंह में का अगर कैरेक्टर देव है तो रणबीर कपूर की ब्रह्मास्त्र टू है ये नहीं बोल सकते ना, ऐसा मुझे लगता है।